हेलो स्टुडेंट्स एक्साइज 1.5 कोश्चन नमबर 1 ठीक है यह वीडियो देखने से पहले आप इसकी इंट्रडक्शन वाली वीडियो जुरूर देख लें तो हमारे पास कोश्चन है उनिवर्सल सेट दिया हुए है 129 और A दिया हुए 1234 B दिया हुए 2468 C दिया हुए 3456 अब हमने फर्स्ट कोश्चन है एक कम्प्लिमेंट फाइंड़ करना है तो A कम्प्लिमेंट क्या आता है U-A जानी U में से A वाले सेट सब्ट्रेक्ट कर देने हैं तो U है मारे पास 129 और A है 1234 तो U-A क्या होगा 5 6 7 8 और 9 ठीक है तो यह मारा अंसर है A' का तो second question है हमारे पास B' तो B' किसके एक को लोगा U-B अब U में से B वाले सब्ट्रेक्ट कर देने हैं तो B वाले क्या है एवन है 2468 तो हमारे पास अंसर क्या आएगा 1357 और 9 ठीक है तो यह हमारे पास B का कॉम्प्लिमेंट third है हमारे पास A union C का कॉम्प्लिमेंट तो A union C का कॉम्प्लिमेंट करने से पहले पहले हमें A union C find out करना होगा तो A union C हमारे पास क्या होगा A के element और C के element जानि 1,2,3,4,5,6 मालो जो repeat हो रहा है repeat कौन सा हो रहा है 3 और 4 उसे एक बार ही लिखना ठीक है यह A union C आगया तो अब हमने क्या find out करना है A union C का कॉम्प्लिमेंट तो U मेंसे A union C subtract करना है तो U हमारे पास क्या है 1,2,9 A union C क्या है 1,2,3,4,5,6 तो इन सभी को छोड़के 7,8,9 यह हमारा answer है A union C का ठीक है तो चलते हैं 4th पार पर 4th पार हमारे पास A union B का कॉम्प्लिमेंट तो पहले हम A union B find out करेंगे तो A में element हमारे पास 1,2,3,4 और B में हमारे पास 2,4,6,8 तो A union B हमारे पास क्या होगी 1,2,3,4,6,8 अब हमने इसका कंप्लिमेंट find out करना है तो A union B का कंप्लिमेंट होगा U minus A union B और U में कितने element है 1,2,9 तो बस हमने ये नहीं लिखना है 1,2,3,4,6,8 नहीं लिखना है तो हमारे पास क्या होगा 5,7 और 9 तो A union B का कंप्लिमेंट हमारे पास क्या हैगा 5,7,9 clear तो चलते हैं question number 5th 5th है हमारे पास A compliment का compliment ये हमने आपको property भी लखाई थी अगर किसी set का दोबर compliment कर दो तो वो original set में वापस आ जाते हैं तो पहले हम क्या करेंगे A का compliment A का compliment तो हमने अभी find out ही किया तो ये ही लिखे देते हैं 5,6,7,8,9 अब हमने इसका फिर दुबारा compliment करना है A compliment का compliment जानि ये हमने U में से A compliment subtract कर देना है तो U कितना है 1,2,9 और ये कितना है 5,6,7,8,9 तो हमारे पास कहाज़ेगा 1,2,3,4 तो A dash का dash मारे पास कितना आ गया 1,2,3,4 clear तो 6th part, last part, first का B-C का compliment तो पहले B-C find out करते हैं B-C में पास क्या हो जाएगा B-C में से सभी B वाले लिखने है और C वाला कोई भी नहीं लिखना तो देखो 4 B में भी आ रहा है C में भी आ रहा है 6 B में भी आ रहा है C में भी आ रहा है तो हमारे पास B-C क्या होगा 2 and 8 तो B-C मारे पास क्या होगा 2 and 8 ठीक है अब हमने इसका compliment find out करना तो ये क्या होगा U-B-C और B-C में तो 2 और 8 है तो 2 और 8 को छोड़के 1,3,4,5,6,7,9 तो ये हमारे पास B-C का compliment ठीक है तो ये हमारा first question complete होता है clear तो चलते है second question second question है U दिया होगा universal set A, B, C, D, E, F, G, H और हमने compliment find out करने हैं जो set given है सबसे पहले A given है हमारे पास A, B, C तो A का compliment हमारे पास क्या होगा U-A तो A, B, C को छोड़ दो बाकी सारे लिखी दो U में से D, E, F, G, H तो ये हमारा A compliment इसी तरह second part second part B हमारे पास दिया होगा D, E, F, G, तो B' हमारे पास क्या होगा U-B तो U-B, U में से B वाले subtract कर देने है B में क्या है D, E, F, G, तो इन सबी को छोड़के U में से A, B, C, D भी नहीं लिखना, E भी नहीं, F भी नहीं, G भी नहीं तो last में क्या हैगा H ठीक है, तो इसका third part third part हमारे पास C दिया हुआ है A, C, E, G A, C, E, G, अब हमने C का compliment find out करना है तो U-C, अब हमने A नहीं लिखना, तो क्या जाएगा B C नहीं लिखना D, E नहीं लिखना F, G नहीं लिखना H यानि, U में से A, B, C, D, E, F, G, H में से बस इन C के element को छोड़ देना है ठीक है, तो last part, fourth part D दिया हुआ है, F, G, H और A ठीक है, तो D का compliment U-D, ठीक है, तो U-D, A यहां है, D में, तो A नहीं लिखना तो B, C, T, E, F नहीं लिखना, G नहीं लिखना, H नहीं लिखना बस यही आप cancer है, ठीक है तो इस तरह हमारे question, दो question complete होता है 1.5 में next video में next question करेंगे तक्स फॉबचिक है जप्रीश पॉब में